नमस्कार दोस्तों, आज हम ये वीडियो आर्थिक तंगी से जो लोग जूझ रहे हैं, जिनको फाइनेंशियल लॉसेस ज़्यादा हो रहे हैं या जिनके पास पैसे की बहुत ज़्यादा कमी है, कर्ज में डूबे हुए हैं, व्यापार उनका बिल्कुल मंदा हो चुका है या डूबने के कगार पर है, ऐसे लोगों के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोगों का मेरे पास प्रश्न आते रहते हैं कि सर आप इस तरह की हमें आपसे मदद चाहिए कि जीवन के अंदर हम इस आर्थिक तंगी से निकल सकें और हम भी खुशहाल और सुखी जीवन जी सकें। मित्रों, क्योंकि बहुत सारे लोगों के प्रश्न होते हैं आर्थिक तंगी को लेकर, तो मैंने मन में विचार आया कि क्यों ना एक इसके ऊपर पूरा वीडियो बनाया जाए जिससे कि सभी लोगों को इससे लाभ हो। यदि आप ये वीडियो अंत तक देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि आप किस प्रकार से आर्थिक तंगी से निकल सकते हैं और अपने जीवन में सुख समृद्धि और वैभव को प्राप्त कर सकते हैं। उससे पहले मित्रों मैं बताना चाहूँगा, यदि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब अवश्य करें, क्योंकि मेरा हर वीडियो एक नया टॉपिक जो भी होता है वो व्यक्तियों के रोज़मर्रा के जो जीवन में जो प्रॉब्लम्स होती हैं उन सभी को लेकर होता है। क्योंकि मैं समझ सकता हूँ, जो आप मुझे प्रश्न भेजते हैं उसके आधार पर मुझे पता चलता है कि आप लोग किन किन परेशानियों से गुजर रहे हैं। दूसरा कारण यह होता है कि मैं सभी के जवाब नहीं दे पाता हूं, क्योंकि मेरे पास बहुत समय नहीं हो पाता है। इतने सारे प्रश्न मेरे पास आ जाते हैं कि अभी मैं उनको 10-10 दिन, 12-12 दिन तक उनको बिल्कुल भी रिप्लाई नहीं कर पा रहा हूँ। इतने सारे प्रश्न मुझे ईमेल आ जाती हैं, व्हाट्सएप आ जाते हैं और वो मुझे बार-बार फ़ोन करते हैं कि गुरुजी आप हमारा जवाब अभी तक आपको नहीं दे पाए हैं। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए आपकी जितनी भी समस्याएं हैं जीवन से जुड़ी हुई, उसके लिए मैं यहाँ पर मेरे चैनल पर वीडियो बनाता रहता हूँ। इसलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, जिससे कि आपको जितनी भी परेशानियाँ आपकी हैं उससे संबंधित वीडियो देखने को मिले और यदि मैं कोई नया वीडियो बनाता हूं तो एकदम वो नोटिफिकेशन आपके पास जाए, क्योंकि मैं समझ सकता हूं, मैं ह्यूमन ने-, ह्यूमन नेचर को समझ सकता हूं कि वो किन किन परेशानियों से गुजर रहे हैं, क्या क्या उनकी समस्याएं हैं और उनको किस प्रकार के समाधान चाहिए। ये मेरा अनुभव इसलिए है क्योंकि मैं पिछले कई वर्षों से आप लोगों से डायरेक्ट जुड़ा हुआ हूँ।
मैं आपके, आपकी फीलिंग को समझ सकता हूँ, आपके भाव को समझ सकता हूँ और मुझे बड़ी पीड़ा होती है, मुझे बड़ा दुख होता है कि जब आप लोगों को एक अच्छी एडवाइस की ज़रूरत होती है, एक अच्छी सलाह की ज़रूरत होती है और आपको नहीं मिल पाती, तो उससे आप काफ़ी कष्ट में हो जाते हैं। बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है कि वो किस प्रकार से दुखी होकर डिप्रेशन में चले जाते हैं, मानसिक रूप से पीड़ित रहते हैं और बहुत सारे लोग तो आत्महत्या तक भी कर लेते हैं। ये जो मैं आपको बात बता रहा हूँ, ये मैंने देखा है। आप रोज़ अखबार में, टीवी में या और भी माध्यमों से देखते रहते हैं कि किस प्रकार व्यक्ति ने आर्थिक परेशानियों से जूझते हुए या जीवन की अन्य समस्याओं से जूझते हुए उसने आत्महत्या कर ली। तो दोस्तों, इसीलिए आप मेरे इस चैनल को अंत तक अवश्य देखिए और अपने सभी मित्रों को या जो भी आपके आ, आप जिनके शुभ चिंतक हैं उनको भी इस वीडियो को आप शेयर अवश्य करें, जिससे समाज के अंदर उनका भी लाभ हो सके। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि जन्म कुंडली के आधार पर यदि आप आर्थिक तंगी से गुजर रहे हैं तो उसका कारण क्या है और फिर उस आर्थिक तंगी से निकलने के उपाय क्या हैं। मित्रों, एक बात जो आपको बहुत ध्यान देनी चाहिए वो ये है कि आपकी जन्म कुंडली के अंदर ही सब कुछ छुपा होता है। यदि आपकी जन्म कुंडली के अंदर लगन, दशम भाव, ग्यारहवां भाव और दूसरा भाव, जो धन के जो घर है, फिर मैं आपको बताना चाहूँगा, ये घर यदि आपके स्ट्रोंग नहीं हैं, यदि किसी प्रकार से ये दूषित या हम कहेंगे नेगेटिव प्लेनेट से प्रभावित हैं, तो आपको जीवन के अंदर आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ सकता है। दूसरे जो प्लैनेट्स, जो शुक्र के जो प्लैनेट्स होते हैं, उसमें चंद्रमा, बुध, शुक्र और गुरु, जब ये प्लैनेट आपके शुभ होंगे तो आप वैभव और सुख समृद्धिशील जीवन व्यतीत करेंगे। अब बात आती है कि यदि आपकी कुंडली में ये प्लैनेट्स शुभ नहीं हैं तो मैं यहाँ पर एक आपको जनरल और बहुत ही सटीक फार्मूला आपको बता रहा हूँ। आप किसी भी राशि के हैं, चाहे आपकी कोई भी राशि है, कोई भी आपका लग्न है या किसी भी प्रकार की आपकी दशा चल रही है, गोचर चल रहा है, आप किसी भी प्रकार से जूझ रहे हैं आर्थिक तंगी, सबके लिए मैंने एक सामान्य यहाँ पर बनाया है। यदि आपको पर्टिकुलर अपनी राशि और लगन के हिसाब से यदि धन योग और सुखी समृद्धिशील जीवन व्यतीत करना है तो फिर मेरी जो वीडियो है, मैंने अलग-अलग राशियों और लगन के ऊपर वीडियो बनाई हुई हैं, आप उनको जाकर अवश्य देखिए और आप अपने जीवन में परेशानियों से छुटकारा पा सकते हैं। दूसरी बात यह है मित्रों कि यदि हम अपने जीवन के अंदर बुध, शुक्र, गुरु और चंद्रमा को स्ट्रोंग कर लेते हैं तो आप देखेंगे कि आपके जीवन के अंदर सुख समृद्धि आनी शुरू हो गई। अब मैं एक प्रैक्टिकल अप्रोच भी आपको बताने वाला हूं जो कि बहुत महत्वपूर्ण है। जो लोग आ, मैंने देखा है, मैंने अमीर लोगों में और गरीब लोगों में एक बहुत बड़ा फ़र्क देखा है। वो फ़र्क मुझे क्या देखने में आता है कि जो लोग अमीर होते हैं उनके जो लक्षण होते हैं, चाहे वो फिर शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से या सामाजिक जो लक्षण होते हैं वो अलग होते हैं, और जीवन में जो गरीब लोग होते हैं या जो लोग असफल होते हैं उनके लक्षण अलग होते हैं। तो मैं आपको यहाँ पर सफल होने के लक्षण बता रहा हूँ कि आप जीवन के अंदर धन लक्ष्मी को किस प्रकार से आकर्षित आकर्षित कर सकते हैं। उससे पहले मैं एक आपको छोटी सी कहानी जो कि हमारे आ, हमारे ग्रंथों से जुड़ी हुई है उसको आप समझ लेंगे तो ये जो मैं आपको लक्षण बता रहा हूँ उससे आप उसको कोरिलेट कर सकेंगे। आपको पता चलेगा कि लक्ष्मी किन लोगों के पास रहती है या लक्ष्मी के लिए कौन लोग योग्य हैं। मित्रों, जैसा कि आपने सुना होगा, भगवान विष्णु की जो पत्नी है वो लक्ष्मी है, और भगवान विष्णु आप देखेंगे बहुत सुंदर, आकर्षित, और आप देखेंगे उनके अंदर एक मैग्नेट है। वो अपने जीवन के अंदर उनकी आपने जो भी फोटो देखी होगी, जो पिक्चर देखी होगी, आपने अनुभव किया होगा, देखा होगा कि उनकी जो जो उनका रूप है बहुत विशाल है, बहुत सुंदर है, और वो जितने सज संवर के रह सकते हैं वो रहते हैं। तो मित्रों, इससे एक छोटी सी सीख हमको सीखने को मिलती है, क्योंकि मेरा यहाँ पर वीडियो लंबा हो जाएगा तो मैं इस पूरी कहानी को आपको नहीं सुना पाऊंगा, लेकिन मैं एक नए वीडियो में जो कि मैं अलग-अलग राशि के लिए लेके आया हूं उसमें मैं इस पूरी कहानी को आपको अवश्य सुनाऊंगा। आप उस वीडियो को अवश्य देखें। तो जीवन में सफल होने का जो सबसे एक प्रैक्टिकल अप्रोच है कि आपको अपने शारीरिक, मानसिक और व्यावहारिक रूप में बहुत ज़्यादा स्वच्छता की आवश्यकता है। आप जो भी कपड़े पहने, आप कोशिश करिए वो बिल्कुल साफ सुथरे हों, फटे हुए हों ना हो, उन वो गंदे ना हो, उनके अंदर बदबू ना आ रही हो और आपके पर्सनालिटी को सूट करते हों। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि वो लोग कपड़ों पर बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं, उनको लगता है कि आप जो भी पहन लेंगे चलेगा। नहीं मित्रों, शुक्र पर आप देखिए, शुक्र जो ग्रह है वो हमारे कपड़ों का कारक होता है। यदि आप गंदे कपड़े पहनते हैं तो शुक्र ग्रह बिल्कुल कमजोर हो जाता है और वो शुभ परिणाम देने के बदले वो आपको अशुभ परिणाम देने लगता है। एक बात। दूसरी बात जो मैं प्रैक्टिकल बताने जा रहा हूँ वो ये है कि आप प्रयास करिए, आप अपने शारीरिक रूप से आप बिल्कुल जितना साफ सुथरे रह सकते हैं। यदि आप बालों को अच्छे ढंग से ट्रिम करिए, उनको डेली शैम्पू या साबुन या जिस प्रकार से भी आप उनको साफ रख सकते हैं वो करिए। आपके नाखून बिल्कुल कटे हुए होने चाहिए, शरीर से किसी भी प्रकार की बदबू नहीं आनी चाहिए, आपके दांत बिल्कुल साफ होने चाहिए और कोशिश करिए कि आप जितना आकर्षित सुंदर बन के रह सकते हैं वो रहिए। उसका कारण मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि हमारा जो शरीर होता है हमारा लग्न होता है और यदि आप नहा धो के साफ सुथरे नहीं रहते हैं तो उससे होता क्या है कि हमारा लग्नेश कमज़ोर हो जाता है और लग्नेश कमज़ोर हो जाने से हम कई प्रकार की बीमारी और कई प्रकार की परेशानियों से जूझने लगते हैं। ये प्रैक्टिकल अप्रोच मैंने आपको बताई। इसका जो सामाजिक जो असर ये पड़ता है, जो लोग गंदे कपड़े पहनते हैं या जो शारीरिक रूप से जो नहाते धोते नहीं हैं या बहुत केयरलेस रहते हैं अपने उसमें, तो समाज के जो दूसरे लोग हैं उनसे थोड़ी सी दूरी बनाना शुरू कर देते हैं। उनको ऐसा लगता है कि जो लोग अमीर लोग हैं, आप देखेंगे अमीर लोगों को या जो सक्षम लोग हैं या जो सफल लोग हैं, मैं यहाँ पर अमीर की जो मैं बात कर रहा हूँ पैसे की ही बात नहीं कर रहा हूँ, सफल लोगों की और असफल लोगों की बात कर रहा हूँ। तो आप देखेंगे जो सफल लोग होते हैं वो ऐसे लोगों को दूर रखना शुरू कर देते हैं। उनको लगता है ये व्यक्ति हमारे साथ उठने बैठने लायक नहीं है, ये इस व्यक्ति को यदि हम उठाएंगे बिठाएंगे तो इससे हमारे ऊपर भी बुरा असर पड़ेगा। तो मित्रों, यदि आप जिन लोगों के पास लक्ष्मी है, धन है, सफलता है, यदि वो लोग आपको अपने पास ही नहीं बिठाएंगे या वो आपसे बात ही नहीं करेंगे तो आप लक्ष्मी को या धन कैसे प्राप्त कर सकते हैं? तो ये बात यदि आपको समझ में आ गई तो आप देखेंगे कि आपके जीवन के अंदर चमत्कारिक रूप से फायदा होगा। तीसरी बात मैं आपको जो बताना चाहूँगा, जो मेरे अनुभव से आई है, मैंने देखा है जो लोग सफल होते हैं वो बहुत मृदुभाषी होते हैं और आप उनको देखेंगे कि वो बहुत प्यार से बात करते हैं, उनके अंदर आप देखेंगे स्वाभिमान होता है, घमंड नहीं होता। तो मैंने जितने असफल लोग देखे हैं वो मैंने देखा है कि उनके अंदर स्वाभिमान नाम की चीज़ नहीं होती, लेकिन उसके उलट उनके अंदर काफ़ी अहंकार होता है, घमंड होता है और वो अपने को ये मान के चलते हैं कि हम जीवन में हम सबसे ऊपर हैं या हम सफल हैं। मित्रों, ये बहुत बड़ा मैंने देखा है कि सफल और असफल लोगों के अंदर फासला देखा है। यदि आपके अंदर भी ये है तो आप इस चीज़ को बिल्कुल अपने जीवन से निकाल दीजिए। यदि आप इन तीन उपायों को जो मैंने आपको बताए हैं, यदि आप ये करते हैं तो निश्चित रूप से आपको धन, वैभव और सुख समृद्धि आपको प्राप्त होने वाली है।
मित्रों, यदि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में जाकर लाइक करें, शेयर करें और आप किस प्रकार के मेरे वीडियो चाहते हैं वो भी मुझे आप अवश्य बताएं, क्योंकि होता क्या है, आपका जो फीडबैक होता है उसी के आधार पर मैं वीडियो बनाता हूं। और क्योंकि मैं चाहता हूं कि मानव कल्याण हो, जैसा कि विवेकानंद जी ने कहा है, मन नर सेवा ही नारायण सेवा, यही उद्देश्य को मैं ध्यान में रखते हुए आपके सामने आपकी परेशानियों के समाधान करता रहता हूं। तो एक नए वीडियो के साथ मैं फिर आपसे मिलूंगा। आपका दिन शुभ हो, आपके घर परिवार में सुख समृद्धि वैभव और लक्ष्मी की कृपा बनी रहे, ऐसी मैं शुभकामना करता हूं। आज के लिए केवल इतना ही। नमस्कार।